इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Dicloma Gel एक कॉम्बिनेशन दवा है जो दर्द से राहत देने में मदद करती है। यह पहले त्वचा को ठंडा करता है, उसके बाद गर्म करता है। यह कूलिंग और वार्मिंग एक्शन रक्त संचार में सुधार करता है और रोगी का ध्यान दर्द से भटकाता है। Dicloma Gel केवल बाहरी अंगों के लिए है और इसे केवल डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार ही इस्तेमाल किया जाना चाहिए। साफ और सूखे हाथों से दवा की एक पतली परत को प्रभावित क्षेत्र पर मलें। ध्यान रखें कि यह आपकी आंखों, नाक या मुंह के संपर्क में न आए तथा इसे घाव पर और कटी हुई त्वचा पर लगाने से बचें। इन स्थानों के साथ दुर्घटनावश संपर्क में आने पर आपको इसे ढेर सारे ठंडे पानी से धोना चाहिए। इस दवा का इस्तेमाल करने से कुछ लोगों में जलन या चुभन, खुजली और लगाई गई जगह पर लालिमा जैसे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। आमतौर पर शरीर को जब इसके इस्तेमाल की आदत लग जाएगी तब साइड इफ़ेक्ट धीरे धीरे दूर हो जाएंगे। अगर स्थिति अधिक खराब हो जाती है या यह ठीक नहीं होते हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। हालांकि त्वचा पर इस्तेमाल की गई दवाएं सामान्य रूप से अन्य दवाओं से प्रभावित नहीं होती हैं, लेकिन अगर आप कोई अन्य दवा ले रहे हैं तो सुरक्षित रहने के लिए आपको डॉक्टर को बताना चाहिए। अगर आपको पहले से कोई बीमारी है या विकार है तो भी इस दवा का उपयोग सुरक्षित है, यह सुनिश्चित करने के लिए अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।